गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हमने करना है लेसन नंबर साइन नाइन। हमारे लेसन का नाम है दो कलाकार। दो कलाकार मानवीय भावनाओं को स्पर्श करती है। दो मतलब कि दो कलाकार में मानवीय जीवन की जो फीलिंग्स है, भावनाएं हैं, उनको छूती है दो कलाकार कहानी। चित्रा और अरुणा अंतरंग सहेलियां हैं, पक्की सहेलियां चित्रा और अरुणा। चित्रा चित्रकार है, उसकी तुलिका में जादू है। चित्रा क्या है? चित्रकार है, उसकी तुलिका मतलब कलम में जादू है। और उसका उसके बने चित्र राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पुरस्कृत हुए हैं, मतलब उनको राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मतलब इनाम मिले हैं। लेकिन अरुणा एक समाज सेविका है, वह बेसहारा लोगों को सहारा देती है। वह ईश्वर की बनाई हुई इस सृष्टि में गरीब और बेसहारा लोगों की बेरंग जिंदगी में अपनी सेवा से खूबसूरती खूबसूरत रंग भर देती है। इसके अलावा जो चित्रा की सहेली है अरुणा, वो क्या है? समाज सेविका है। वह गरीबों की हेल्प करती है और बेसहारा लोगों के जीवन में खुशी से रंग भर देती है। किसके द्वारा? सेवा करके। चित्रा का दो अनाथ बच्चों और उसकी मरी हुई माँ का चित्र कई पुरस्कार पाता है। अब जो चित्रा है उसने एक चित्र वो पेंटिंग की थी, चित्र बनाया था जिसमें अनाथ दो बच्चे थे और उसकी मरी हुई माँ का जो था चित्र बनाया था और उसको बहुत सारे इनाम मिले थे। लेकिन अरुणा उन अनाथ बच्चों को अपनाकर उन्हें अपनी माँ का अपना माँ का प्यार देकर उनकी जीवन में कई रंग बिखेर देती है। इस तरह अरुणा और चित्रा दोनों ही कलाकार है। लेखिका बाकी पाठकों पर छोड़ देती है। मतलब लेखिका जो है चित्रा और अरुणा दोनों एक कलाकार हैं और अपन लेखिका ये पाठकों पर छोड़ देती है कि इन दोनों में से बेटर कौन है। दो कलाकार कहानी में मन्नू भंडारी ने जन सेवा और मानवता की भावना को बहुत बड़ी कला माना है। कहानी की प्रमुख पात्र अरुणा के मुंह में मुंह से कहलाना भी है कि यह चित्रा को कहती है, कागज पर इन बेजान चित्रों को बनाने की बजाय दो चार की जिंदगी क्यों नहीं बना देती। दो चार दो कलाकार शीर्षक कहानी की मूल संवेदना को लेकर चलता है। दो कलाकार जो है इसका शीर्षक मतलब इसका नाम जो है कहानी की मूल जो बात बताई गई है उसको लेकर चलता है। शीर्षक संक्षिप्त और सार्थक है। वो जो शीर्षक है दो कलाकार वो क्या है? छोटा सा है और सार्थक है, मतलब उसमें कुछ मीनिंग है, सार्थक मीनिंगफुल है। कहानी की भाषा में हिंदी के साथ साथ उर्दू और अंग्रेजी का शब्द भी प्रयोग किए गए हैं। इसमें हिंदी भी है और उर्दू के शब्द के साथ साथ अंग्रेजी के शब्द भी मिलते हैं। कहानी में जिज्ञासा अंत तक बनी रहती है और कहानी में जो जानने की इच्छा है वो अंत तक बनी रहती है। तो मैं अब आपको इसके जो है छोटे क्वेश्चन आंसर करवा देती हूँ। इसके बाद हम इसके बड़े क्वेश्चन आंसर करेंगे। जैसे ये मैंने छोटे क्वेश्चन आंसर का नोट्स बना रखे हैं वो आपके लिए। तो शुरू कर लेते हैं अपना।
हाँ जी, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक या दो पंक्तियों में ही लिखने हैं आपने। शास्त्र हाँ जी, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, छात्रावास में रहने वाली दो सहेलियों के नाम क्या थे? छात्रावास मतलब हॉस्टल, यहाँ पे स्टूडेंट रहते हैं ना, उसको छात्रावास कहते हैं। तो छात्रावास में रहने वाली दो सहेलियों के नाम क्या था? अरुणा और चित्रा। ठीक है, चित्रा कहानी के आरंभ में अरुणा को क्यों जगाती है? आपने बोलना है कि अरुणा को अपने द्वारा बनाए गए चित्र दिखाने के लिए चित्रा उसको उठाती है। या आप ऐसे भी लिख सकते हो, चित्रा कहानी के आरंभ में अरुणा को इसलिए उठाती है क्योंकि वो अपने द्वारा बनाए हुए चित्रों को दिखाना चाहती है। ये भी लिख सकते हो आप, ये वाला आंसर भी लिख सकते हो। इसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन है, अरुणा चित्रा के चित्र के बारे में क्या कहती है? आपने लिखना है, अरुणा चित्रा के चित्रों को देखकर कहती है कि कागज पर इन बेजान चित्रों को बनाने की बजाय दो चार की ज़िंदगी क्यों नहीं बना देती। ठीक है, आगे है फोर्थ क्वेश्चन, अरुणा छात्रावास में रात को देर से लौटती है तो शीला उसके बारे में क्या कहती है? आपने आंसर देना है, शीला अरुणा के बारे में कहती है कि वह बहुत गुणी है, वह दूसरों के बारे में सोचने वाली समाज सेविका है। ठीक है बेटा, आगे है फिफ्थ क्वेश्चन, चित्रा के पिताजी ने पत्र में क्या लिखा था? आपने आंसर देना, चित्रा के पिताजी ने पत्र में पत्र भेजा, उसमें लिखा था कि जैसे ही उसकी पढ़ाई ख़त्म हो वह विदेश जा सकती है। इसके बाद हमारा आ जाता है सिक्स क्वेश्चन। तो हमने आंसर क्वेश्चन पहले रीड कर लेते हैं। अरुणा बाढ़ पीड़ितों की सहायता करके स्वयं सेविका के दल के साथ कितने दिनों बाद लौटी? आपने लिखना है, अरुणा बाढ़ पीड़ितों की सेवा के लिए स्वयं सेविका के दल के साथ सहायता करके पंद्रह दिनों के बाद लौटी। कितने दिनों के बाद? पंद्रह दिनों के बाद। आगे है हमारा सेवन क्वेश्चन, विदेश में चित्रा के किन चित्र ने धूम मचाई थी? आपने आंसर देना है, विदेश में भिखारन और दो अनाथ बच्चों के चित्रों ने खूब धूम मचाई। मतलब जो भिखारन का चित्र था बनाया था ना, दो बच्चे थे उसके नाथ और भिखारन मर गई थी, उसके पास ही उसकी लाश के पास ही वो बैठे हुए रो रहे थे। तो उसी जो सिचुएशन को जो चित्रा थी उसने चित्र में अंकित कर दिया, तो उसको बहुत सारे इनाम मिले। तो इस तरह ये ये हमारे छोटे क्वेश्चन आंसर है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके बड़े क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन करेंगे। तब तक आप इसको पढ़ो और याद करो, पेपरों के लिए तैयारी करो। Take care.